नमस्कार, स्वागत है आपका टी टाइम बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ प्रिया तिवारी। शुरुआत करते हैं खबरों की। देश में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर का प्रकोप जारी है। अभी हर दिन सवा लाख से ज्यादा नए मामले दर्ज किए जा रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में एक लाख चौंतीस हजार एक सौ चौवन नए कोरोना केस आए और दो हजार आठ सौ सत्तासी संक्रमितों की जान चली गई। वहीं दो लाख ग्यारह हजार चार सौ निन्यानबे लोग कोरोना से ठीक हुए हैं, यानी कि बीते दिन अस्सी हजार दो सौ बत्तीस एक्टिव केस कम हो गए हैं। इससे पहले मंगलवार को एक लाख बत्तीस हजार सात सौ अट्ठासी लाख नए कोरोना केस दर्ज किए गए थे और तीन हजार दो सौ सात संक्रमितों की मौत हुई थी। आज देश में लगातार इक्कीसवें दिन कोरोना वायरस के नए मामलों से ज्यादा रिकवरी रेट हुई है। वहीं 2 जून तक देश भर में बाईस करोड़ दस लाख तिरालीस हजार छह सौ तिरानबे कोरोना वैक्सीन के डोज दिए जा चुके हैं। भारत पाकिस्तान के बीच एलओसी पर शांति समझौते का आज सवा दिन है। इस मौके पर सेना प्रमुख जनरल एस एस नरवणे को दो दिवसीय जम्मू कश्मीर दौरे पर पहुंचे और सेना प्रमुख ने एलओसी की फॉरवर्ड लोकेशन का दौरा किया। बाद में उन्होंने राज्य के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा से मुलाकात की। वहीं इसको लेकर श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। सेना के एक अधिकारी ने बताया कि श्रीनगर पहुंचने के बाद जनरल नरवणे ने सेना की उत्तरी कमान के commander lieutenant general Y K Joshi और Chinar corps commander lieutenant general DP Pandey के साथ आंतरिक इलाकों की इकाइयों का दौरा किया है, जहां पर स्थानीय कमांडरों ने सुरक्षा की वर्तमान स्थिति के बारे में सेना प्रमुख को अवगत कराया। सैनिकों से बातचीत के दौरान सेना प्रमुख ने जवानों और कमांडरों को कोविड नाइन्टीन और पाकिस्तान समर्थित आतंकवाद की दोहरी चुनौतियों से लगातार लड़ने के लिए उनकी सराहना भी की है। इसी साल 25 फरवरी को भारत और पाकिस्तान के डीजीएमओ यानी director general of military operation के बीच सीजफायर अग्रीमेंट हुआ था। इस समझौते के तहत दोनों देशों की सेनाएं लाइन ऑफ कंट्रोल यानी एलओसी पर शांति बनाकर रखेगी। जी हां, आपको बता दें कि जो ये समझौता हुआ था इसी के तहत दोनों देशों की सेनाएं लाइन ऑफ कंट्रोल यानी एलओसी पर शांति बनाकर रखेंगे और इसका मतलब है दोनों देश फायरिंग और गोलाबारी नहीं करेंगे। वहीं अगर सैनिक ऐसा भी करते हैं तो दोनों देशों की सेनाओं के स्थानीय कमांडर्स बातचीत से मामले को पूरी तरह से सुलझाएंगे और इस समझौते के बाद से एलओसी पर ना तो कोई फायरिंग की घटना सामने आई है और ना ही कोई गोलाबारी।
देश में जानलेवा कोरोना वायरस की दूसरी लहर का प्रकोप जारी है। इस बीच अब ब्लैक फंगस के मामलों की संख्या भी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। कई राज्यों ने ब्लैक फंगस को महामारी भी घोषित कर दिया है। राजधानी दिल्ली में वर्तमान में ब्लैक फंगस के 700 से ज्यादा केस हैं। वहीं पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड में भी मामले बढ़ रहे हैं। साथ ही मौतें भी दर्ज की जा रही हैं। राजधानी दिल्ली में ब्लैक फंगस के 700 से ज्यादा मामले दर्ज किए जा चुके हैं, जो अब तक सबसे ज्यादा है। वर्तमान में 100 से ज्यादा मरीजों का इलाज एम्स में चल रहा है। वहीं पंजाब में ब्लैक फंगस से अब तक तिरालीस लोगों की जान जा चुकी है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू ने बताया कि राज्य में ब्लैक फंगस के कुल 300 मामले आए हैं, जिनमें से 23 मरीज ठीक हो चुके हैं, जबकि 234 का अभी भी इलाज चल रहा है। हरियाणा में ब्लैक फंगस के कारण अब तक 75 लोगों की मौत हो गई है, जबकि 734 से अधिक लोगों का प्रदेश के विभिन्न अस्पताल में उपचार चल रहा है। सरकार ने बताया कि अब तक हरियाणा में ब्लैक फंगस के कुल 927 मामले सामने आ चुके हैं। वहीं पंजाब कांग्रेस का विवाद सुलझाने के लिए दिल्ली में मैराथन बैठकों का सिलसिला जारी है। पिछले तीन दिनों में लगभग सभी विधायकों और सांसदों से मिलने के बाद मल्लिकार्जुन खड़गे और हरीश रावत, जेपी अग्रवाल की सदस्यता वाले पैनल ने विधानसभा चुनाव में हारे हुए उम्मीदवारों को बुलाया गया है। पैनल सबसे पहले आज सांसद मनीष तिवारी से बात करेगा, लेकिन सबको इंतजार कैप्टन के आने का है। बताया गया था कि उन्हें गुरुवार को आना है, लेकिन अब कार्यक्रम में फेरबदल के आसार हैं। अब ऐसे में आज या कल कैप्टन के दिल्ली आने की संभावना है। कांग्रेस की पंजाब यूनिट में चल रही कलह को दूर करने के मकसद से गठित समिति ने बुधवार को राज्य के कई सांसदों और पूर्व प्रदेश अध्यक्षों से मुलाकात कर उनकी राय ली। पिछले तीन दिनों में राज्य के करीब 80 कांग्रेस नेता इस समिति के समक्ष पेश होकर अपनी बात रख चुके हैं। इनमें से अधिकतर विधायक शामिल हैं। कोरोना वैक्सीन से जुड़े मामले की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने तल्ख टिप्पणी की है। केंद्र सरकार की टीकाकरण नीति को कोर्ट ने मनमाना और तर्कहीन बताया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 18 से 44 आयु वर्ग के लिए पेड कोविड 19 टीकाकरण नीति मनमानी और तर्कहीन लगती है। सुप्रीम कोर्ट की यह टिप्पणी उसके कुछ दिनों बाद आई है, जिसमें कहा गया है कि देश भर में वैक्सीन की कीमतें एक समान होनी चाहिए। दरअसल वर्तमान में केंद्र की टीकाकरण नीति के मुताबिक 45 साल और उससे अधिक आयु के लोगों को मुफ्त टीका लगेगा और 18 से 44 आयु वर्ग के लोगों को इसके लिए भुगतान करना होगा। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कोरोना महामारी की दूसरी लहर ने 18 से 44 आयु वर्ग के कई लोगों को प्रभावित किया है। स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने भी हाल ही में ये बताया है कि कोविड की पहली लहर के विपरीत जब बुजुर्ग और कॉमरेडिटी वाले लोग अधिक प्रभावित थे, दूसरी लहर में युवा लोग अधिक प्रभावित हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कल केंद्र की कोविड टीकाकरण नीति को प्रथम दृष्टया मनमाना और तर्कहीन बताया है और टीकाकरण नीति की आलोचना करते हुए कहा है कि अदालतें मूक दर्शक नहीं हो सकती हैं। रुक करते अगली खबर की ओर, महाराष्ट्र के बुलढाणा में एक आठ साल के बच्चे से कोविड केयर सेंटर का टॉयलेट साफ करवाने का मामला सामने आया है। बच्चे का टॉयलेट की सफाई करता वीडियो वायरल होने के बाद उससे ये काम करवाने वाले ग्राम पंचायत समिति के सदस्य को निलंबित कर दिया गया है। सोशल मीडिया पर वायरल हुए इस वीडियो में एक छोटा बच्चा टॉयलेट साफ कर रहा है। इसके लिए एक आदमी उसको मराठी भाषा में निर्देश भी दे रहा है। पिछले तीन दिन से वायरल हो रहे ये वीडियो महाराष्ट्र के बुलढाणा जिले के मरोड़ गांव का है। यह वीडियो जिला परिषद स्कूल का है, जिसे फिलहाल प्रशासन ने आइसोलेशन सेंटर में बदल दिया है। मौजूदा समय में यहाँ कोरोना के मरीज भर्ती हैं। गांव समिति को पता चला कि यहाँ जिला अधिकारी निरीक्षण के लिए आने वाले हैं। ऐसे में कोई टॉयलेट की सफाई के लिए राजी नहीं था, तो पंचायत समिति के एक अधिकारी ने अपने नंबर बनाने के लिए आठ साल के बच्चे को धमकाकर टॉयलेट साफ करवाया। कोरोना मरीजों का टॉयलेट साफ करने के लिए जब कोई नहीं मिला तो इसके लिए बच्चे से सफाई करवाई गई। वहीं बीजेपी नेता चित्रा बाग ने इस घटना के लिए जिम्मेदार अधिकारियों पर एक्शन लेने की मांग की है। वहीं भारत के भगोड़े मेहुल चौकसी मामले पर तीन घंटे लंबी चली सुनवाई के बाद ये मामला आज के लिए टल गया है। मेहुल चौकसी को अवैध प्रवेश मामले में आज मजिस्ट्रेट कोर्ट के सामने पेश होने के लिए कहा गया है। उम्मीद है कि आज भारत प्रत्यर्पण के मामले में भी कोर्ट से अहम फैसला सुनाया जा सकता है। इससे पहले कल दोनों पक्षों की तरफ से कोर्ट में अपना अपना पक्ष रखा गया। भारत के भगोड़े हीरा कारोबारी मेहुल चौकसी मामले की सुनवाई के दौरान डोमिनिका सरकार ने कोर्ट से कहा है कि वे चौकसी की याचिका को खारिज कर दे। इसके साथ ही डोमिनिका सरकार कोर्ट से अनुरोध करते हुए कहा है कि उसे भारत को प्रत्यर्पित कर दे। सरकार ने कहा है कि चौकसी की तरफ से दायर याचिका सुनवाई योग्य नहीं है। चौकसी के वकीलों ने दलील दी है कि चौकसी को अपहरण कर लिया गया है और उसके साथ मारपीट भी की गई है।
सुप्रीम कोर्ट ने कोविड 19 के खिलाफ इस्तेमाल की जा रही वैक्सीन को लेकर जानकारियों की मांग की है। अदालत ने वैक्सीन की कीमतों से लेकर खरीद तक का पूरा लेखा जोखा पेश करने के लिए कहा है। भारत में फिलहाल कोवैक्सीन, कोविशील्ड और स्पुतनिक वी का इस्तेमाल किया जा रहा है। Justice D Y Chandrachud, justice L N Rao और जस्टिस एस रविंद्र भट्ट की विशेष बेंच मामले की सुनवाई कर रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से एक रिपोर्ट तैयार करने के लिए कहा है, जिसमें भारत में इस्तेमाल की जा रही वैक्सीन की राष्ट्र और अंतर्राष्ट्रीय कीमतों की तुलना की गई है। अदालत ने सरकार से अपनी नीति निर्धारण से संबंधित दस्तावेज और फाइल नोटिसिंग भी तैयार करने के लिए कहा है। और इसके अलावा अदालत ने कोवैक्सीन, कोविशील्ड और स्पुतनिक वी की अब तक की खरीद की जानकारी देने के लिए भी कहा है। साथ ही सरकार से इकतीस दिसंबर 2021 तक वैक्सीन की अनुमति अनुमानित उपलब्धता की जानकारी तैयार करने के लिए भी कहा गया है। हरियाणा के रोहतक जिले की सुनारिया जेल में बंद डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम सिंह की तबीयत बिगड़ने पर उसे पीजीआई रोहतक में भर्ती कराया गया है। राम रहीम को पेट में दर्द की शिकायत के बाद पीजीआई में भर्ती करवाया गया है। आज सुबह करीब सात बजे राम रहीम को कड़ी सुरक्षा के बीच जेल से पीजीआई लाया गया और इससे पहले 12 मई को भी ब्लड प्रेशर की समस्या के साथ राम रहीम को इसी अस्पताल में लाया गया था। सूत्रों की माने तो राम रहीम इस बार कोविड जांच कराने के लिए तैयार हो गए हैं। पिछली बार उसने कोविड जांच कराने से मना कर दिया था। पीजीआई में राम रहीम का सिटी स्कैन किया गया, पेट और दिल की जांच की गई। फिलहाल उसका स्वास्थ्य सामान्य है और उसे वापस जेल लाया गया है। इससे पहले 12 मई को राम रहीम की कोरोना की आशंका के चलते भारी सुरक्षा बीच रोहतक पीजीआई में भर्ती कराया गया था। राम रहीम को पीजीआई में लाने से पहले सुनारिया जेल से लेकर पीजीआई तक चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात किया गया था। अब उनका पीजीआई के स्पेशल वार्ड में इलाज चल रहा है। केंद्र की मोदी सरकार ने पेंशन के नियमों में संशोधन किया है। सरकार ने सिविल सेवकों के लिए देश की आंतरिक सुरक्षा को देखते हुए ये फैसला लिया है और इसके मुताबिक सिक्योरिटी ऑफ इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन के रिटायर्ड अधिकारियों अपने ऑर्गेनाइजेशन हेड की मंजूरी के बिना संस्थान से संबंधित कुछ भी प्रकाशित नहीं कर सकते हैं। यानी कि पेंशन नियमों में संशोधन के बाद खुफिया या सुरक्षा से संबंधित संगठनों से रिटायर्ड अधिकारी बिना इजाजत किसी भी कंटेंट को प्रकाशित नहीं कर सकते हैं। अगर वे बिना अनुमति के ऐसा करते हैं तो उनकी पेंशन रोक दी जाएगी। संशोधित नियमों के अनुसार जिम्मेदार अधिकारी को ये तय करने का अधिकार होगा कि प्रकाशन के लिए प्रस्तावित सामग्री संवेदनशील है या असंवेदनशील है। साथ ही यह देखेंगे कि यह सामग्री संगठन के क्षेत्राधिकार में आता है या नहीं, यानी संबंधित ऑर्गेनाइजेशन के प्रमुख यह तय करेंगे कि प्रकाशन के लिए मामला संवेदनशील है या नहीं, या ऑर्गेनाइजेशन के डोमेन में आता है।
कोविड संकट काल में रिलायंस इंडस्ट्री ने अपने कर्मचारियों के लिए बड़ी पहल की है। दरअसल रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड कोरोना संक्रमण की वजह से जान गंवाने वाले अपने कर्मचारियों के परिवार को अगले पांच सालों तक मासिक वेतन देने की घोषणा की है। इतना ही नहीं, कंपनी द्वारा पीड़ित परिवार की 10 लाख रुपए तक एक मुश्त आर्थिक मदद भी की जाएगी। इसके अलावा आरआईएल कोरोना से मरने वाले कर्मचारियों के बच्चों के लिए भारत में किसी भी संस्थान में शिक्षा शुल्क, छात्रावास आवास और स्नातक की डिग्री तक पुस्तक शुल्क का 100% भुगतान प्रदान करेगी। इसके साथ ही रिलायंस बच्चे के ग्रेजुएट होने तक पति या पत्नी, माता-पिता और बच्चों के लिए अस्पताल में भर्ती होने के लिए प्रीमियम का 100% भुगतान भी वहन करेगी। इसके अतिरिक्त जो कर्मचारी कोरोना संक्रमित हैं या उनके परिवार का कोई सदस्य कोविड की चपेट में है तो वे शारीरिक और मानसिक रूप से पूरी तरह से ठीक होने तक कोविड 19 लीव ले सकते हैं। विशेष रूप से यह अवकाश नीति यह सुनिश्चित करने के लिए बढ़ाई गई है कि रिलायंस के सभी कर्मचारी पूरी तरह से ठीक होने या अपने कोविड 19 पॉजिटिव परिवार के सदस्यों की देखभाल करने पर ध्यान केंद्रित करें। वहीं कोरोना संक्रमण से ठीक होने वाले बच्चों में 2 से 6 सप्ताह में मल्टी सिस्टम इंफ्लेमेटरी सिंड्रोम के मामले देखे जा रहे हैं। इसमें बच्चों को बुखार आना, शरीर पर लाल चकत्ते पड़ना, आंखें आना, लाल होना और सांस फूलना यानी जकड़न आदि लक्षण आ रहे हैं। उल्टी, डायरिया, थकान के लक्षण भी हो सकते हैं। हालांकि केंद्र सरकार के अनुसार यह एक आपातकालीन स्थिति है और समय रहते यदि उपचार शुरू हो जाए तो यह ज्यादा कठिन नहीं है। उपचार को लेकर दिशा निर्देश तैयार किए जा रहे हैं। विशेषज्ञों के अनुसार ये लक्षण कोरोना से मिलते जुलते हैं, लेकिन आरटीपीसीआर टेस्ट निगेटिव आता है। कोरोना में जहां संक्रमण फेफड़ों में होता है, एमआईएस में ऐसा लगता है कि बीमारी शरीर के एक सिस्टम में नहीं बल्कि, अ, सभी जगह है और इसीलिए इसे मल्टी सिस्टम इंफ्लेमेटरी सिंड्रोम कहा जाता है। ऐसे में जब कोरोना महामारी की तीसरी लहर बच्चों के लिए ज्यादा खतरनाक होने की आशंका जताई जा रही है, इस तरह के लक्षण काफी चिंताजनक हैं। फिलहाल के बुलेटिन में इतना ही। देश की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए Prime tv.